तो एक बार फिर से प्रभु yeshu masih के नाम से आप सबको जय मसीह की। तो आज हमें एक और फुंटी बाबा मिले हैं। जी हाँ, फुंटी बाबा। क्रिश्चियनिटी में भी आपको फुंटी बाबा मिलते हैं जो इधर उधर की बातें करते हैं, लेकिन Bible के वचन दिखा के आपको नहीं, नहीं सिखाएंगे। लेकिन फुंटी बाबा, और वो भाई फुंटी बाबा बोल रहा है, भाई आशीष भाई को मैं एक्सपोज कर दूंगा, डिस्ट्रॉय कर दूंगा। <laughs> चलिए देखते हैं।
क्या दशमांश लेना पाप है या फिर आपको सिखाया जा रहा है चर्चों में गलत शिक्षा? क्या सारे पास्टर पैसों के लिए काम कर रहे हैं? क्या आपको Bible से दशमांश लेने के लिए डराया जाता है चर्च में? तो चलिए मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब हम Bible में से ढूंढते हैं।
नोट कीजिए, इन्होंने कहा Bible में से जवाब ढूंढते हैं। शायद आगे ये हमें नए नियम से वचन देने वाले हैं कि भाई दशमांश देना चाहिए। चलिए वचन देखते हैं भाई, अब वचन देंगे।
क्योंकि मैंने एक भाई का हाल ही में वीडियो देखा है जिसमें उन्होंने चर्च के खिलाफ और पास्टरों के खिलाफ बहुत सारे बयानबाजी किया है, दशमांश के खिलाफत में वीडियोस बनाई है।
फुंटी बाबा ऐसा है ना, मैंने जो भी बात बोली है वो Bible का वचन दिखा दिखा के कही है। बयानबाजी किसे कहते हैं? बयानबाजी उसे कहते हैं जो भाई तुम अपने मन मर्जी से बोल रहे हो, Bible के वचनों से नहीं। शायद ये नए नियम से Bible का वचन दिखा दिखा के हमें सिखाएंगे कि दशमांश देना चाहिए।
वैसे तो मैं उनको पाँच मिनट में ही डिस्ट्रॉय कर सकता हूँ जवाब देकर।
वेरी गुड, जरूर डिस्ट्रॉय कीजिए मुझे, लेकिन एक शर्त है, Bible का वचन दिखा दिखा के, ठीक है, नए नियम से Bible का वचन दिखा दिखा के डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा, ये शर्त है। और मत्ती तेईस तेईस वचन मत दिखाना, क्योंकि वो, वो यहूदी थे, शास्त्री और फरीसी यहूदी थे, और उन्होंने अपना नियम पालन करते हुए दशमांश दिया। तभी yeshu masih ने उन्हें कहा कि हाँ, चाहिए था कि तुम भाई दशमांश भी देते रहते और साथ साथ में न्याय, दया और विश्वास भी करते रहते। क्यों क्यों दशमांश देने को बोला उन्हें? क्योंकि वो यहूदी थे। तो मत्ती तेईस तेईस छोड़ के बाकी दूसरा हर एक वचन दिखाओ भाई, मुझे गलत साबित करो, चैलेंज है।
और इन भाई साहब ने जितने भी सवाल वचन में से अपने चैनल पर उठाए हैं दशमांश के खिलाफ में, हम उन वचन को भी इनके सामने सही करके इनको बताएंगे। तो सबसे पहले इन्होंने दशमांश के बारे में सवाल उठाया कि अब्राहम ने जो मिल्किसिदक को दशमांश अपना दिया था वो उसने अपनी कमाई में से नहीं दिया, इसलिए वो उसका दशमांश नहीं है, तो हम उसे Bible के अनुसार नहीं मानते हैं।
फुंटी बाबा, मेरे कहने का मतलब ये नहीं था। मेरे कहने का मतलब क्या था? मेरे कहने का मतलब ये था कि जो अब्राहम ने tithe दिया ना, दशमांश दिया ना, ये घटना हमें उत्पत्ति चौदह चैप्टर नंबर फोर्टीन में देखने को मिलती है। कब? जब इज़राइल देश बना भी नहीं था, सेंचुरीज पहले। लेकिन जब दशमांश देने का नियम कानून व्यवस्था परमेश्वर ने बनाई। मैं फिर से बोलता हूँ, अब्राहम ने जो दशमांश दिया तब परमेश्वर ने दशमांश को नियम व्यवस्था नहीं बनाई थी। परमेश्वर ने कब बनाया? एक्सोडस की पुस्तक में, निर्गमन की पुस्तक में, सेंचुरीज बाद में, जब मूसा यहूदियों को मिस्र देश से निकाल लाया था, सेंचुरीज बाद में ये घटना देखने को मिलती है जब परमेश्वर ने तंबू बनाया अपने लिए। तंबू किस लिए? ताकि लोग वहाँ जाके सेक्रीफाइस कर सके, भेड़ बलिदान अपने पापों के लिए भेड़ बलिदान क्षमा कर सके। तो मेरे कहने का ये मतलब था कि जब अब्राहम ने दशमांश दिया, दिया अच्छा है भाई, दिया उसने, लेकिन तब तक क्या है, परमेश्वर ने दशमांश को कानून नहीं बनाया, नियम नहीं बनाया। नियम कानून परमेश्वर ने कब बनाया? वो मूसा के द्वारा परमेश्वर ने एक्सोडस की पुस्तक में हम देखते हैं, तब जाके परमेश्वर ने ये नियम दिया मूसा के द्वारा, हम्म? ये व्यवस्था दी कि तुम्हें देना पड़ेगा दशमांश। और दशमांश क्या देना पड़ेगा? हाँ, भोजन वस्तु, ना कि पैसा। कहीं पर भी पूरे Bible में आप मुझे दिखा दीजिए, पुराना नियम से नए नियम से, कभी भी परमेश्वर ने दशमांश पैसा नहीं मांगा है। चैलेंज है, चैलेंज है, दिखाओ भाई, कोई भी मुझे पुराने नियम से नए नियम से ये दिखाओ कि परमेश्वर दशमांश मांग रहे हैं किसका? पैसों का, बल्कि मांगते हैं भूमि की उपज, और वो भी किन को? यहूदियों को यार, हमें थोड़ी।
और इसलिए अब्राहम ने उसे अपनी जीत का जो परमेश्वर ने अब्राहम को दिलाई थी दशमांश मेल्कीसेदेक को दिया। और अब्राहम ने मेहनत करके जंग लड़ के उस सारे धन को प्राप्त किया था। उस धन के लिए उसने परिश्रम किया और रिस्क लेकर राजा को मारा और उसकी सारी संपत्ति को लूटा। और इस भाई को जो कह रहे हैं कि अब्राहम को वो मेहनत से नहीं मिला, तो आप एक मुर्गी भी पकड़कर अपने गांव में दिखा दो तो वो बड़ी बात होगी।
अरे फुंटी बाबा, मुर्गी पकड़ने की बात कर रहे हो? हाँ मुर्गी, भाई हम ऐसी जगह में रहते हैं ना जहाँ तेंदुए से हर दिन हमारा सामना होता है। तेंदुआ आके हमारे गांव में ना मुर्गी मार के लेके जाता है। कई बार तो हम पत्थर मार मार के तेंदुआ को भगाते हैं भाई, ऐसे जगह में रहते हैं हम लोग। <laughs> तू मुर्गी पकड़ने का बात कर रहा है, हाथ में लिया हूँ भाई तेंदुए के बच्चे, तू क्या बात कर रहा है? हाँ, हालांकि इस बात को साबित करने के लिए मेरे पास कुछ कोई वीडियो नहीं है। तेंदुए के बच्चे हाथ में लिए। यहाँ पर जो हम टी गार्डन में रहते हैं ना, तेंदुए आते हैं, कभी आके देख लेना दार्जिलिंग में, ठीक है मेरे भाई। दूसरी बात फुंटी बाबा, तुम जो बोल रहे हो ना कि, अ, अब्राहम ने मेहनत करके लूटा, तो ठीक है भाई, मैं आता हूँ आपके घर में, मेहनत करता हूँ और लूटता हूँ आपके घर को, <laughs> देखता हूँ आपको कैसा लगता है। तब बोलना हाँ आशीष भाई ने भाई मेहनत किया है, लूटा है, मेहनत करके लूटा है, कमाल करते हैं यार।
और फिर अचानक से बात करते हैं कि दशमांश जो है वो व्यवस्था की 613 नियमों में से एक है। इसलिए जब हम नए नियम में आते हैं तो हम व्यवस्था के अधीन नहीं हैं, और इसलिए जब हम व्यवस्था के अधीन नहीं हैं तो हमें दशमांश भी देना नहीं चाहिए। परंतु मैं इन भाई साहब को बताना चाहूँगा कि जो राजा मिल्किसिदक का ज़माना था और अब्राहम का जो उस दौर चल रहा था, उस समय किसी भी तरह का व्यवस्था नहीं आया था।
अरे फुंटी बाबा, यही बात तो मैं बोल रहा था। अब्राहम ने जब दिया तब दशमांश व्यवस्था लॉ नहीं था। अब्राहम ने दिया, प्रेम से दिया, अच्छी बात है, गुड, अब्राहम ने दिया। लेकिन फिर एक्सोडस की पुस्तक में परमेश्वर ने क्या किया, दशमांश को बना दिया, क्या लॉ बना दिया, व्यवस्था बना दिया।
और फिर भी अब्राहम ने वो दशमांश को निकाला।
ये ऐसे बात क्यों कर रहा है, मुझे ये समझ नहीं आता कि ये लोग जो अपने आप को पास्टर सोचते हैं ना, ये लोग ऐसे बात क्यों करते हैं। फिर भी ऐसे दशमांश को निकाला ऐसे, अरे नॉर्मल इंसान की तरह बात करना भाई। ये लोग मैं, मैं बहुत देखता हूँ यूट्यूब पर, ये लोग ना अपने आप को बहुत धर्मी सोचते हैं और इन, इनका जो बात करने का तरीका देखो, ये ऐसा हुआ फिर वो उधर गया ऐसे, अरे एक नॉर्मल इंसान की तरह बात करना भाई, क्यों नाटकबाजी कर रहा है।
तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा मेरे दोस्तों कि दशमांश एक आज्ञा नहीं, आज्ञा नहीं, आज्ञा नहीं, आज्ञा नहीं, एक प्रेम को प्रकट करने का जरिया है।
तो इसीलिए ऐसे लोगों को मैं फुंटी बाबा कहता हूँ, क्योंकि इन लोगों को ना कुछ भी नहीं मालूम, Bible का भी, भी नहीं मालूम। भाई ये कह रहा है भाई, इसी के स्टाइल में जवाब देते हैं, मेरे भाई तू जो बोल रहा है कि दशमांश कोई आज्ञा नहीं, इसलिए मैं सबको बताऊंगा।
तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा मेरे दोस्तों
भाई ये सबको बता रहा है भाई, सबको गलत शिक्षा दे रहा है। दशमांश आज्ञा नहीं है,
कि दशमांश एक आज्ञा नहीं,
परमेश्वर की आज्ञा नहीं है। हाँ कमाल है यार। <laughs> चलिए देखते हैं दशमांश प्रभु की आज्ञा है कि नहीं। तो सबसे पहली बात आप लोगों को जाननी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि ये जो पहली पांच पुस्तक है ना, 1 2 3 4 5, उत्पत्ति से लेकर व्यवस्था विवरण, ये मूसा की लिखी गई पुस्तकें हैं। पांच किताबें, first five books of Old Testament was written by Moses, ठीक है, मूसा के द्वारा लिखी गई है। इन पांच किताबों को कहते हैं पेंटाटुक। पेंटा का मतलब होता है फाइव यानी पाँच, और टुक का मतलब होता है वॉल्यूम यानी फाइव वॉल्यूम्स। इसे हम हिंदी में आसान भाषा में कह सकते हैं पांच किताबों का समूह। इसमें से लेय व्यवस्था, देखो व्यवस्था इसी में आता है, व्यवस्था। और व्यवस्था ये किसने दी थी? परमेश्वर को, मूसा ने दी थी। और जरा ये व्यवस्था को अगर इंग्लिश में, इंग्लिश Bible में ले व्यवस्था को क्या बोलते हैं? लेविटिकस बोलते हैं। ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या बोलते हैं इंग्लिश Bible में? लेविटिकस, यानी लेवी, लेवियों के लिए लेविटिकस। तो इसी लेविटिकस में हमें लेवियों के लिए ही दशमांश है, हमें ये पता चलता है। ठीक है, कैसे वो हम वचन से देखेंगे आगे, लेकिन आप ये ध्यान दो कि ले व्यवस्था को अंग्रेजी Bible में लेविटिकस बोलते हैं, यानी लेवियों के लिए दी गई जो व्यवस्था थी। Bible का अगर हम नाम ही पढ़ेंगे ना, पुस्तकों के नाम, इसी से हमें पता चल जाता है। देखिए ड्यूट्रोनॉमी को हिंदी में बोलते हैं व्यवस्था विवरण, यानी ये जो ले व्यवस्था यानी जो लेवियों को दी गई थी जो पुस्तक, लेवियों के लिए विशेष रूप से थी जो पुस्तक ले व्यवस्था, उसमें क्या है? उसमें व्यवस्था जो है, व्यवस्था को और विवरण करके यानी और डिटेल्स में बताया गया है। हालांकि ले व्यवस्था की पुस्तक विशेष रूप से लेवियों के लिए है, ले व्यवस्था नाम से पता चलता है लेवियों के लिए व्यवस्था, लेकिन कुछ कुछ बातें समस्त अन्य इजरायलियों के लिए भी है ले व्यवस्था में से। ले व्यवस्था सत्ताईस तीसवा वचन, क्या दशमांश प्रभु की आज्ञा है? उसने बोला नहीं है। भाई तुम्हें पहले ये सीखो ना, तुम ये सीखो, ये नाम पढ़ो, तुम तुम्हें Bible का नाम ही नहीं मालूम भाई। ले व्यवस्था का मतलब क्या होता है, व्यवस्था विवरण का मतलब क्या होता है, तुम्हें यही नहीं मालूम। हाँ, ले व्यवस्था का मतलब होता है लेविटिकस, यानी लेवियों के लिए। देखिए इस हिंदी में भी देखिए, ले ले यानी लेवियों के लिए दी गई जो थी क्या थी? व्यवस्था। ओके, तो ले व्यवस्था से ही हम पढ़ेंगे। सत्ताईस तीसवा वचन देखिए, फिर भूमि की उपज का सारा दशमांश। देखो यहाँ पर प्रभु पैसों का दशमांश नहीं मांग रहा है, भूमि की उपज का सारा दशमांश, चाहे वो भूमि का बीज हो चाहे वृक्ष का फल, वह यहोवा ही का है, वह यहोवा के लिए पवित्र ठहरे। तो ये प्रभु मूसा को व्यवस्था दे रहा है, नियम दे रहा है, कानून दे रहा है, लॉ दे रहा है, हम्म, अपना कमांडमेंट दे रहा है, अपनी आज्ञा दे रहा है। बोल रहा है आज्ञा नहीं है प्रभु की। बाप रे, तुम क्या बोल रहे हो, तुम्हें पता भी है भाई? हाँ? अगला वचन देखिए, इतना बड़ा वचन है, देखिए व्यवस्था विवरण, यानी उसी व्यवस्था को, यानी लेवियों के लिए जो व्यवस्था है उसी का और विवरण और डिटेल में बताया गया है और खुल के बताया गया है। व्यवस्था विवरण चौदह बाईस से देखिए, बीज की सारी, बीज की सारी उपज में से प्रति वर्ष यानी हर साल खेत में उपके यानी उगने वाले उसका दशमांश अवश्य अलग करके रखना। तो यहाँ पर प्रभु कहीं पर भी पैसा नहीं मांग रहा है, हालांकि इस समय में पैसे हुआ करते थे, लेकिन फिर भी प्रभु पैसा नहीं मांग रहा है, खेत की उपज। पूरा वचन पढ़ता हूँ। और जिस स्थान को तेरा परमेश्वर यहोवा अपने नाम का निवास ठहराने के लिए चुन ले, उसमें अन्न और नए दाख मधु और टटके तेल का दशमांश। देखो देखो देखो, यहाँ पर पैसों का दशमांश नहीं मांगता है प्रभु, खाली भोजन वस्तु मांगता है। हाँ, तेल, दाख मधु, अन्न, यहाँ पर देखिए अन्न, हाँ, का दशमांश और अपने गाय बैलों को, देखो गाय बैलों का भी दशमांश, ठीक है, क्योंकि जब लेवियों को खाने का मन करेगा ना मांस, तब क्या खाएंगे भाई। और अपने गाय बैलों और भेड़ बकरियों के पहलोठे अपने परमेश्वर यहोवा के सामने खाया करना, जिससे तुम उसका भय नित मानना सीखोगे। परंतु यदि वह स्थान जिसको तेरा परमेश्वर यहोवा अपने नाम, आ, अपने नाम बनाए रखने के लिए चुन लेगा बहुत दूर हो, और इस कारण, इस कारण वहाँ की यात्रा तेरे लिए इतनी लंबी हो कि तू अपने परमेश्वर यहोवा की आशा से मिली हुई वस्तुएं वह वहाँ ना ले जा सके, तो उसे बेच के रुपए को बांध हाथ में लिए हुए उस स्थान पर जाना जो तेरा परमेश्वर यहोवा चुन लेगा। यहाँ पर एक गौर करने वाली बात क्या है कि उस समय में भी पैसे हुआ करते थे। यहाँ पर देखो पच्चीसवां वचन, परंतु यदि मतलब कोई अगर ऐसी जगह है तो क्या कर, तू उसे बेच के, बेच के रुपए को बांध हाथ में लिए हुए उस स्थान पर जाना जो तेरा परमेश्वर यहोवा चुन लेगा। ओके, चुन लेगा, और वहाँ गाय बैल व भेड़ बकरी व दाखमधु व मदिरा व किसी भांति की वस्तु क्यों ना हो जो तेरा जी चाहे, जो तेरा जी चाहे। देखो freewill offering है यहाँ पर, अपनी मर्जी से जो तेरा जी चाहे, यानी तू अपना वो अपना ज़मीन अगर जब ज़मीन वमीन कुछ है तो तेरा वो बेच के जो तेरा जी चाहे, जैसा भांति भांति की वस्तु क्यों ना हो, चाहे दाख हो ना, चाहे जो तेरा जी चाहे, उसे, उसे उसी रुपए से मोल लेकर। देखो उस वक्त पैसे थे, लेकिन फिर भी प्रभु क्या कर रहा है, तेरा अगर ज़मीन वमीन है तो उस ज़मीन वमीन को बेच दे, बेच के वो पैसा तू क्या कर, उस पैसे को डोनेट, डोनेट मत कर। देखो उस, लेकिन क्या कर, वो जो पैसे, पैसे से तू ये सब चीज़ें खरीद और चीज़ें लेके आ, उसे उसी रुपए से मोल लेकर, यानी जो तूने ज़मीन वमीन बेच के पैसा इकट्ठा किया है, अपने घराने समेत अपने परमेश्वर यहोवा के सामने खाकर आनंद करना। तो यहाँ पर परमेश्वर साफ-साफ बात कर रहे हैं कि भाई तुम्हें freewill offering करनी है। सबसे पहली बात, अगर, अगर तुम्हारे पास ज़मीन वमीन ऐसा कुछ है तो ज़मीन वमीन क्या करो, तो बेच दो, ठीक है, ज़मीन वमीन बेच दो अगर कुछ भी ऐसा चीज़ है। उसके बाद क्या करो तुम, उस ज़मीन वमीन को बेच के जो पैसा तुम्हारे पास आता है ना, वो पैसा मत दो, लेकिन क्या करो, उस पैसे से तुम क्या करो, हाँ या इधर देखो, इधर देखो, यहाँ पर वह और वहाँ गाय बैल व भेड़ बकरी व दाख मधु व मतलब या, या मदिरा या वह किसी भांति की वस्तु क्यों ना हो जो तेरा जी चाहे। हम्म? तो दशमांश तुम्हें किस चीज़ का देना है? दशमांश तुम्हें अगर तुम देना चाहते हो तो दशमांश यहाँ, यहाँ पर ऊपर देखो, दशमांश अगर दो तो भूमि की उपज, गाय बैल बकरियाँ, ये, ये इसका दशमांश दो। लेकिन अगर तुम जमीन वमीन है तो वो बेचकर तुम क्या करो, हालांकि रुपए होते थे उस समय में, ये इधर देखो यहाँ पर पच्चीसवां वचन, तो उसे बेचकर यानी जमीन वमीन जो, जो भी है तुम्हारा वो जमीन वमीन बेचकर रुपए को बांध, रुपए को बांध यानी रुपए को रख अपने पास, हाथ में लिए हुए उस स्थान पर जाना जो तेरा यहोवा चुन लेगा, और वहाँ गाय बैल व भेड़ बकरी वो उस पैसे को लेके वह या किसी भांति की वस्तु क्यों ना हो जो, जो तेरा जी चाहे उसे, जो तेरा जी चाहे, freewill offering, हाँ? जो तेरा जी चाहे उसे उसी रुपए से मोल लेकर, पैसा नहीं मांग रहा प्रभु, ठीक है, मोल लेकर अपने घराने समेत अपने परमेश्वर यहोवा के सामने खाकर आनंद करना। तो परमेश्वर क्या है, पैसा नहीं चाहता है आपका कभी भी। पुराना नियम पूरा छान लो भाई, दशमांश पैसा कभी नहीं होता। हालांकि पैसा होते थे, लेकिन प्रभु क्या बोल रहा है, अगर तेरे पास पैसा है तो क्या कर, उससे चीज़ें खरीद फिर लेके। और ये हमारे लिए नहीं है भाई, ले व्यवस्था, व्यवस्था विवरण क्यों बोलते हैं, क्यों बोलते हैं, चलो पूरा वचन पढ़ते हैं। और अपने फाटकों के भीतर के लेवी, देखो लेवी को ना छोड़ना, यानी उन्हें भी देना भाई, लेवियों को। लेवियों को क्यों प्रभु ने चुना है, तीन पार्ट बनाया देखो, क्योंकि तेरे साथ उसका कोई भाग या अंश ना होगा, उसको अलग से देना है, दसवां भाग देना है, दसमांश असल में लेवियों को देना है और पैसा नहीं देना। प्रभु बोला जमीन वमीन बेच के भी तू क्या कर, या, या कुछ भी सामान बेच कर तू क्या कर, पैसा इकट्ठा कर और उस पैसे से चीज़ें खरीद के दे। हाँ? चलो आगे देखते हैं। अंत ना होगा। तीन तीन वर्ष के बीतने पर तीसरे वर्ष की उपज, देखो उपज यानी जो उगता है, उपज का सारा दशमांश जो उगता है उसका दशमांश निकाल कर अपने फाटकों के भीतर इकट्ठा कर रखना, ठीक है। जो भी उगता है वो, पैसा नहीं मांग रहा है, पैसा ये देखो इधर प्रभु बोल रहा है पैसा नहीं मांग रहा। तब लेवी जिसका तेरे संग कोई निज भाग व अंश ना होगा, वह यानी लेवियों का तो अंश नहीं है ना, जमीन वमीन नहीं है, उसका कोई अंश ना होगा वह, और जो परदेसी, और देखो पहले दशमांश यानी खाने की वस्तु लेवियों को देना, और जो परदेसी और अनाथ और बधवाई यानी गुलाम तेरे फाटकों के भीतर हों, यानी गरीब लोग, वे भी आकर पेट भर के खाएं। तो दसवांश क्या है? हाँ, ये देखो, ये देखो, दसवांश क्या है यहाँ पर ऊपर, हाँ, उपज का सारा, यानी तीन तीन वर्ष पे उपज का सारा दसवांश निकाल के रख बोल रहा है इजरायलियों को। और वो उपज यानी जो भी उगता है, चावल दाल ये सब चीज़, इसको क्या कर तुम, इसको क्या कर, इसको इकट्ठा करके रख और लेवियों को दे सबसे पहले। उसके बाद में किसको दे? परदेसी को दे, अनाथ को दे, खाने वाली वस्तु जो गुलाम है उन्हें दे, बंधुआई में है, फाटकों के भीतर हो, वे भी आकर पेट भर के खाएं। तो दसवांश क्या है? खाने की वस्तु है, खाने की चीज़। दसवांश कभी भी, दसवांश कभी भी पैसा नहीं है, जिससे तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे सब कामों में तुझे आशीष दे।
ये भाई साहब ने नए नियम का वचन ले लिया कि जो व्यवस्था को मानने वाले हैं वे श्रापित हैं। तो मैं इनको बताना चाहूँगा कि जो व्यवस्था को मानने वाले हैं वो श्रापित कैसे हैं।
मैंने अपने मन से नहीं कहा कि जो व्यवस्था को मानते वो श्रापित है, Bible खुद कहता है, आपने वचन भी दिखाया।
और हमें क्या मानने को कहा गया है।
इन्होंने पूछा कि हमें क्या मानने को कहा गया है। आपको कुछ नियम कानून मानना नहीं है, बस सच्चे मन से yeshu masih में विश्वास कीजिए। और जब आप सच्चे मन से yeshu में विश्वास करते हैं तो freewill offering, अपने मन से दान तो आप करेंगे ही।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि दशमांश का नियम तो व्यवस्था के पहले से है, तो ये व्यवस्था तो है ही नहीं।
नोट कीजिए, ये फुंटी बाबा फिर से बोल रहा है कि दशमांश व्यवस्था नहीं है <laughs> लेकिन ये हमें देखने को मिलता है कहाँ पर? ये व्यवस्था की पुस्तक में ही देखने को मिलता है। कमाल है यार,
जो हम मानते हैं। ये तो हमारा प्रेम है। अब लोग इसे छुपाना चाहते हैं और नहीं देना चाहते हैं परमेश्वर को, परमेश्वर के कामों के लिए, तो ये आपकी चॉइस है, आपकी मर्जी है, परंतु आप इसे अपनी मनगढ़ंत शिक्षा को कहानी बनाकर दूसरों को नहीं सिखा सकते।
कमाल की दुनिया है फुंटी बाबा। जो फुंटी बाबा इतनी देर से खाली अपनी कथा कहानियाँ सुना रहा है कि अब्राहम ने दिया था तो हम भी देंगे, हमारा जो प्रेम है परमेश्वर के प्रति इसलिए हम दशमांश देते हैं। ये कथा कहानियाँ छोड़ो, Bible के वचनों से दिखाओ ना कहाँ लिखा है कि दशमांश दो, स्पेशली New Testament से दिखाओ, नए नियम से। हाँ, हिम्मत है?
अपने साथ साथ आप लोगों को भी गड्ढे में नहीं ले जा सकते हैं। अब मैं आपको समझाता हूं कि जो Bible में इन्होंने कहा कि व्यवस्था को मानने वाले श्रापित हैं वो किस तरह हैं, क्योंकि मेरे प्रियो हम जानते हैं कि पुराने नियम में मसीह नहीं आए थे और संपूर्ण पुराना नियम जीसस की मसीह की गवाही देता है। उसके चिन्ह के रूप में वहाँ कार्य होता आया है, ताकि जब नए नियम में जीसस प्रत्यक्ष रूप से हमारे सामने आ जाएं तो हमें चिन्ह की नहीं फिर उस मसीह को देखकर चलने की आवश्यकता हो। जिस तरह मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं, जिस तरह मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं, जिस तरह मैं आपको एक किस्सा सुनाऊं, परंतु आप इसे अपनी मनगढ़ंत शिक्षा को कहानी बनाकर दूसरों को नहीं सिखा सकते।
अरे फुंटी बाबा कुछ तो शर्म करो।
कि yeshu masih आए थे, ये हुआ वो हुआ, खुद किस्सा कहानियाँ सुना रहा है, खुद भाई इधर इधर उधर का बात सुना रहा है, लेकिन एक भी वचन अब तक इसने नहीं दिया कि भाई दशमांश देना चाहिए। yeshu masih ऐसे सिखा रहे हो कि दशमांश देना चाहिए, या फिर yeshu masih के चेले ऐसा सिखा रहे हो कि भाई दशमांश देना है, या फिर yeshu masih के चेले कहीं पर भी Bible में दशमांश दे रहे हो, कहीं पर भी ऐसा वचन इसने नहीं दिया। बस किससे कहानियाँ सुना रहा है, yeshu masih आया था, ये हुआ वो हुआ, अब्राहम ने दिया तो हमें भी देना है। अरे Bible का वचन दे भाई, डायलॉग बाजी मार रहा है, ठीक है अच्छा है, लेकिन ये डायलॉग बाजी ना भाई राजनीति में काम आएगा, पॉलिटिक्स में काम आएगा। Bible में राजनीति नहीं चलता, इसमें वचन चलते, वचन दो वचन।
कि मूसा ने पत्थर को मारा और उसमें से पानी निकल पड़ा।
मेरे भाई किससे कहानियाँ छोड़ो, Bible का वचन दो, दसवांश दो बोल के कोई ऐसा वचन दो, या फिर yeshu masih के चेले के दसवांश दो बोल के ऐसा सिखाते हैं ऐसा वचन दो, या फिर yeshu masih के चेले दसवांश दे रहे हैं ऐसा वचन दो। किससे कहानियाँ छोड़ो भाई, डायलॉग बाजी ये सब छोड़ो।
कि हम दशमांश ना दें। और जैसा कि ये भाई साहब कह रहे थे कि दशमांश देना व्यवस्था के 613 नियमों में से एक है, तो मैं इसको बताना चाहूँगा कि व्यवस्था के 613 नियमों में से एक ये भी है कि तू व्यभिचार मत करना।
कोई सेंस है इस बात का? कहाँ मैं बात कर रहा हूँ दसमांश की, कहाँ ये बात को घुमा घुमा के किस्सा कहानियाँ सुना सुना के कहाँ कहाँ व्यभिचार की तरफ लेके जा रहा है। कमाल है यार ये।
तो फिर आप व्यभिचार करो और अफरा तफरी मचाओ, एंजॉय करो, आनंद मनाओ और खुल्लम खुला घूमो, क्या फर्क पड़ता है? क्योंकि व्यवस्था को मानने वाले तो श्रापित है, जैसा इन्होंने कहा। फिर अगर हम व्यभिचार नहीं करते हैं तो इसका मतलब है कि हम व्यवस्था को मान रहे हैं।
वो क्या है क्या नहीं है वो बात छोड़ दे मेरे भाई, तू बस मुझे एक वचन दे, दिखा दे नए नियम से जहाँ yeshu masih कह रहा हो कि दसमांश दो, मत्ती तेईस तेईस मत दिखाना वो, क्योंकि वो फरीसी और शास्त्री लोग वो कौन थे? वो यहूदी थे, अन्य जातियों से कह रहे हो। वचन देना तू कहाँ, इसका मतलब व्यभिचार, हम व्यवस्था मान रहे हैं इसका मतलब तो व्यभिचार भी करते हैं फिर करो। अरे क्या बोल रहा है भाई तू, कहाँ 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 घुसेड़ रहा है बात को? दसमांश का बात हो रहा है, दसमांश का बात कर रहा है मेरे भाई। नए नियम से दिखा, वचन दे, किससे कहानियां मत सुना।
और हम श्रापित हैं इस भाई के अनुसार। हालेलुया। तो मैं बताना चाहूँगा इनको कि ज़रा Bible को पढ़ें, Bible की गहराई में जाएं। ऐसे गूगल से आर्टिकल निकालकर कुछ भी लोगों को पढ़ाने से, सुनाने से काम नहीं बनता, क्योंकि परमेश्वर ने कहा मेरा वचन आत्मा की प्रेरणा से लिखा गया है।
<laughs> कभी कभी आप लोगों ने छोटे बच्चों को देखा है? <laughs> उनको जब सही जवाब मालूम नहीं होता ना, वो क्या करते हैं जानते हैं? जैसे कि एक छोटे बच्चे को अगर कहा जाए कि भाई ए बी सी डी सुनाओ और उसे ए बी और उसे ए बी सी डी ना आता हो तो वो बच्चा ऐसे करेगा, हाँ वो मैं कल को, कल मैम ने हमें सिखाया था, वो ऐसा सिखाया था, ए बी और ऐसा सिखाया, फिर बी सिखाया, फिर ये सिखाया। वो बात को गोल गोल घुमाता है ना भाई, यही कर रहा भाई। वचन तो नहीं दे सकता। पूरे वीडियो में इसने दशमांश दो ऐसा कोई वचन नहीं दिया, बस yeshu masih आए, ये हुआ, हालेलुया, लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है भाई, बेवकूफ़।
और इसको वही समझ सकता है जो आत्मा से भरा हुआ है। आपको कोई भी गूगल का ज्ञान इस Bible को समझने में सहायक नहीं होगा। आपको वही समझाएगा जिसने इस Bible की रचना की, अर्थात पवित्र आत्मा। और मैं जानता हूँ आप में पवित्र आत्मा कतई नहीं है, क्योंकि पवित्र आत्मा अपने वचन को महत्व देता है।
पूरी वीडियो में बस डायलॉग बाजी, यहाँ यहाँ वहाँ का कहाँ yeshu masih आया, yeshu masih ने ये किया वो किया, yeshu masih ये वो, भाई एक भी वचन नहीं दे पाया, ये <laughs> काउंटर नहीं कर पाया मेरे जो जो वचन मैंने दिए हैं। दशमांश नहीं देना चाहिए उसके खिलाफ, बल्कि हमें फ्री विल, फ्री विल यानी खुली आज़ादी से, खुली आज़ादी से जितना भी मन में आए उसके अनुसार देना है। एक भी काउंटर नहीं दे पाया भाई उसका, बस इधर उधर का बात कर रहा है, फालतू बात ये वो और बोलने का तरीका तो ना ऐसे लोगों का तरीका ही ऐसा होता है कि ये ये भाई ये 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 मत कर, ये मत कर रे, ऐसा डायलॉग मत, एक इंसान की तरह बात कर। टेप रिकॉर्डर होता है ना, टेप रिकॉर्डर एक बार लगा दिया तो वही चलता रहता है, ये हो गया फिर ऐसा हो गया, टेप रिकॉर्डर मत कर। तो खैर ऐसे फुंटी बाबा और मिलते रहेंगे, मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु yeshu masih आप सबको आशीष दे, तब तक के लिए जय मसीह की। दशमांश नहीं देना है, लेकिन freewill offering देना है, लेकिन ये कोई रूल नहीं है, जब आपका मन करे दीजिए।